नमस्कार दोस्तों, देश में एक गाना चल रहा है, मेरी झोपड़ी के भाग आज खुल जाएंगे, राम आएंगे। और एक सवाल भी चल रहा है कि राम आएंगे तो Ram Mandir के inauguration में कौन-कौन जाएंगे। सवाल Congress नेताओं को लेकर था कि Congress की तरफ से कौन-कौन जाएगा, कौन-कौन नहीं जाएगा। तीन लोगों को निमंत्रण मिला था, Sonia Gandhi थी, Mallikarjun Kharge थे और Adhir Ranjan Chowdhury थे। आधिकारिक बयान Congress का आ गया है और Congress ने कहा है कि ससम्मान इस निमंत्रण को अस्वीकार करते हैं। दो कारण बताए हैं। पहला कारण, उस चिट्ठी में जो Congress का आधिकारिक चिट्ठी आई है उसमें यह कहा है Congress ने कि BJP ने Ram Mandir को एक राजनीतिक परियोजना बना दिया। और एक दूसरा कारण दिया है उन्होंने, उनका कहना है कि अर्ध अर्ध निर्मित मंदिर में ये जो inauguration है वो कितना जायज है। इन कारणों को बताते हुए Congress ने कहा है कि हम ससम्मान अस्वीकार करते हैं इस निमंत्रण को। यह फैसला किस तरीके से लिया जाएगा, कितना सही है, कितना गलत है, इसके बारे में हम अपने न्यूज रूम में आज बातचीत करेंगे। हमारे साथ बातचीत के लिए पंकज जी हैं, अनमोल हैं, संदीप हैं, राघव हैं। पंकज जी, सबसे पहले आपके पास आते हैं। देश आस्थाओं से ड्राइव होने लगा है। Ram Mandir राम आस्था के केंद्र हैं, मंदिर बन रहा है, सैकड़ों सालों की इच्छा पूरी हो रही है। सोशल मीडिया पे यह सब चल रहा था और Congress ने कह दिया हम नहीं जाएंगे। राम विरोधी चरित्र फिर से दिख रहा है।
मुझे नहीं लगता कि राम कभी भी इस बात की शर्त लगाएंगे कि कोई उनके दरवाजे पर आए। ये राम का कोई आमंत्रण नहीं है। ये आमंत्रण, जैसा Congress पार्टी ने कहा है, बिल्कुल ठीक कहा है कि एक पॉलिटिकल प्रोजेक्ट है। आज तक कभी नहीं हुआ ऐसा कि कोई मंदिर आपको निमंत्रित करता है कि आप आएं। ये पहली बार हो रहा है कि पूरे RSS और भाजपा के कार्यकर्ता घर-घर जाके निमंत्रण पत्र बांट रहे हैं। एक ट्रस्ट का कार्यक्रम है, ट्रस्ट ने बुलाया, जिसको जाना होगा जाएगा, जिसको नहीं जाना होगा नहीं जाएगा। लेकिन जिस तरह से पूरा आयोजन किया जा रहा है, इस देश के जो अगर धर्म के क्षेत्र में देखें तो सबसे बड़ी प्रतिष्ठा शंकराचार्यों की है हिंदू धर्म में, और चारों पीठ के शंकराचार्यों ने स्पष्ट कर दिया है, उन्होंने खुद कहा है कि ये राजनीतिक काम हो रहा है, ये राजनीति की प्रतिष्ठा हो रही है, ये धर्म की प्रतिष्ठा नहीं हो रही है। एक अधूरे मंदिर में प्राण प्रतिष्ठा आप कर रहे हैं, तो क्या इसके पहले जो मूर्ति थी वो निष्प्राण थी, जिसको लेकर आप इतने दिन तक आंदोलन करते रहे कि साहब वो टेंट में हैं, ये हैं, वो हैं। Supreme Court ने एक फैसला दिया, उस फैसले के सामने सबको सर झुकाना चाहिए। मेरा ख्याल है कि उसमें किसी का कोई विवाद नहीं है, मंदिर बन रहा है इसमें भी कोई विवाद नहीं है, लेकिन चुनाव को देखते हुए आप अधूरे मंदिर में फटाफट एक प्राण प्रतिष्ठा कर रहे हैं, उसकी जरूरत क्या है? और प्रधानमंत्री क्यों करेंगे? कोई धर्म का आचार्य क्यों नहीं करेगा? धार्मिक मामला है ना।
प्रधानमंत्री को बिल्कुल वहां जाने का अधिकार था, जाता, जाना चाहिए, लेकिन जैसा शंकराचार्य निश्चलानंद सरस्वती ने साफ कहा कि मोदी जी मूर्ति का स्पर्श करेंगे और क्या हम ताली बजाएंगे।
जातिवादी टिप्पणी भी ये लग रही है, क्योंकि मोदी ओबीसी से आते हैं तो शंकराचार्य का पूरा वो जो मन हो वो इस तरीके से भी हो सकता है कि एक ओबीसी मूर्ति को छुएगा और हम वहां ताली बजाएंगे।
नहीं, सवाल ये तो आगे आएगा अगर कोई ऐसी बात आएगी। फिलहाल तो है कि प्रधानमंत्री हैं वो, मोदी जी, उन्होंने नहीं कहा कि वो ओबीसी हैं छुएंगे, इसलिए मैं उस पर कोई टिप्पणी नहीं कर सकता हूं, लेकिन प्रधानमंत्री वहां पर जाएंगे और शंकराचार्य क्या करेंगे वहां? तो शंकर, कोई शंकराचार्य, चारों शंकराचार्यों ने एक मत से वहां जाने का जो भी था मतलब आमंत्रण, उसको अस्वीकार कर दिया। और जिस तरह से भारतीय जनता पार्टी ने उसे अपने प्रोजेक्ट की तरह पेश किया है, जैसे, जो राम हैं वो कोई भारतीय जनता पार्टी के अपने नेता हैं। अरे राम सबके हैं, सबकी आस्था है, और जब मंदिर नहीं था तब भी राम पर आस्था थी। मंदिर की वजह से राम में आस्था नहीं है, राम में लोगों की आस्था थी इसलिए मंदिर की बात थी। तो ये पलटने की बात है।
चलिए
और मेरा ख्याल है कि राजनीतिक जवाब दिया है Congress पार्टी ने, बिल्कुल सही जवाब दिया है। और वैसे भी राजनीति और धर्म का जो अलगाव है वो ही किसी लोकतंत्र को सफल बना सकता है।
चलिए, Congress ने भी जो अस्वीकार किया है निमंत्रण को, उसमें उन्होंने लिखा है कि ये राजनीतिक परियोजना है। राघव हमारे साथ हैं, राम का मंदिर बन रहा है, राघव हमारे साथ है। राघव आपसे पूछ लेते हैं भाई, लोकसभा चुनाव भी आने वाले हैं, राजनीति तो है, और जितना आस्था का विषय राम है उतना ही आस्था का विषय Ram Mandir भी है। Ram Mandir में ना जाने का ये निर्णय आम लोगों में क्या मैसेजिंग देगा, क्या कम्युनिकेशन स्टेब्लिश कर पाएगी Congress उससे?
Congress का स्टैंड काफ़ी हद तक पॉलिटिकली भी गलत है और ये आ, मुझे जिस तरह से लगता है कि Congress अगर जाती और वहाँ से आने के बाद वहाँ जो कमियाँ उसे दिखीं उसको मंच पर रखती तो ज़्यादा बेहतर था। दूसरा ये बात बार बार कहना कि प्रधानमंत्री मोदी ही क्यों जाएं, भाजपा ही क्यों इस कार्यक्रम को करे। लंबे समय से लड़ाई भाजपा लड़ रही है Ram Mandir की। आडवाणी जी ने रथ निकाला था। मुद्दा है भाजपा का Ram Mandir. Congress ने तो कभी अपना पॉलिटिकल मुद्दा नहीं रखा ना कि Ram Mandir हम बनवाएंगे। Congress हमेशा कहती रही कि आप धर्म के नाम पे राजनीति कर रहे हैं। तो BJP तो खुले मंच पे खेल रही कि हम धर्म की राजनीति कर रहे हैं, हमने मंदिर की लड़ाई लड़ी है, हम मंदिर बनवा रहे हैं, हम मंदिर की पूजा में जाएंगे। तो BJP ने तो कहीं अपने स्टैंड को डिमोलिश नहीं किया। राहुल गांधी मंदिर भी जाते हैं, फिर आकर के मंदिर का विरोध भी करते हैं, मंदिर पूजा का। तो Congress का स्टैंड तो गड़बड़ा रहा है ना।
मंदिर पूजा का विरोध नहीं, उन्होंने तो क्लियर लिखा है ना कि भाई Ayodhya का जो ये Ram Mandir है इसको राजनीतिक परियोजना में रिड्यूस कर दिया है भारतीय जनता पार्टी ने, और उसमें लिखा हुआ है कि धर्म निजी मसला है। गांधी भी इस बात से सहमत थे और गांधी कहते थे कि धर्म निजी मसला है। तो निजी मसला का ये भोंडापन नहीं है क्या अगर आप राजनीतिक परियोजना इसको बना दें, और क्योंकि ये आपका इशू रहा, पॉलिटिकल इशू रहा, इलेक्टोरल इशू रहा, तो आप अपने इलेक्टोरल इशू के साथ चलते रहिए, कोई दूसरा उसमें प्रतिभागी क्यों बने?
तो प्रतिभागिता की बात नहीं है, हम सबको स्वीकार रहे हैं। भाजपा बुला रही है, भाजपा ने सोनिया गांधी जी को भी आमंत्रित किया, खड़गे जी को भी किया, Adhir Ranjan Chowdhury जी को भी किया, अखिलेश जी को भी आमंत्रित किया। भारतीय जनता पार्टी इस कार्यक्रम को इस तरह से नहीं कह रही कि उनकी इंटरनल मीटिंग है या पार्टी का कोई कार्यक्रम है, एक धार्मिक कार्यक्रम है, सबको बुलाया गया है। नहीं जाने का फैसला एक पॉलिटिकल स्टैंड है विपक्ष का, उसके कारण अलग हो सकते हैं, लेकिन वो पब्लिक में मैसेज देगा कि आप राम की पूजा में नहीं जा रहे हैं। पब्लिक को तो नहीं पता ना कि भारतीय जनता पार्टी का कार्यक्रम है, पब्लिक जान रही है कि एक मंदिर है, राम का मंदिर है, बहुत समय से संघर्ष था, रामलला टेंट में रखे थे, अब एक इतना भव्य मंदिर बन रहा है, प्रधानमंत्री जा रहे हैं, वहां नतमस्तक होंगे, पूजा करेंगे। वो पॉलिटिकल फ्रेम हो सकता है कि मीडिया उसे कैसे दिखाए, लेकिन सवाल ये कि कांग्रेस ने ना जाकर एक बैटल ग्राउंड पे जो भारत का बड़ा वोट बैंक है, जिसको जाति से अलग BJP ने हिंदुत्व में समराइज कर दिया है, उससे एक क्लोज फाइट शुरू कर दी है। और वो क्योंकि समस्या यहां पर दो गुनी है, कांग्रेस ने जो कहा है क्या उसको समझा पाएगी कि इसके पीछे का कारण क्या था? क्योंकि मीडिया ज्यादातर जिस तरफ से बोलेगी और जो बोलेगी वो वही बात होगी जो भारतीय जनता पार्टी की बात होगी। तो कांग्रेस या तो एक क्लियर स्टैंड लेती, स्टैंड लेती तो उसके कारण को स्पष्ट करती। यहां पर आप हमेशा पूछते रहे कि मंदिर वहीं बनाएंगे, तारीख कब बताएंगे, ये एक उपहास का स्लोगन था, ये लोग मंदिर बनाएंगे कहते हैं बनाते नहीं, अब बना दिया तो उससे भी समस्या है, अब पूजा हो रही है तो उससे भी समस्या है।
उसका पूरा जो आपने बात कही है, मैं दोबारा होता हूँ, इस डिस्कशन को आगे बढ़ाएंगे। आपने कहा कि कारण बताती और एक क्लियर स्टैंड लेता, ये तो बहुत क्लियर स्टैंड है कि भाई आप लोग मंदिर बना रहे हैं, inauguration कर रहे हैं, हम लोग नहीं आएंगे, क्लियर स्टैंड है। और कारण भी बताते हुए उन्होंने कहा कि ये राजनीतिक परियोजना में रिड्यूस हुई है, अर्धनिर्मित मंदिर में इस तरह के inauguration जो है वो केवल और केवल चुनावी लाभ के लिए भाजपा कर रही है। बहरहाल जाति की बात आपने की, जाति के सवाल पे संदीप आपसे बात कर लेते हैं। राम भद्राचार्य का भी एक बयान भी आया था और Ram Mandir की जब बात होती है तो तमाम जो सामाजिक कार्यकर्ता हैं जो भारतीय जनता पार्टी को घेरते हैं, वो सवाल पर घेरते हैं कि भारतीय जनता पार्टी मनुवाद थोपना चाहती है और RSS का जो बृहद प्रोजेक्ट है, बड़ा प्रोजेक्ट है, वो मनुवाद थोपने का प्रोजेक्ट है। क्या आपको लगता है कि Ram Mandir inauguration में ना जाने का फैसला जो कांग्रेस ने लिया है, इसको ये अच्छे से कम्युनिकेट या मैसेज कर पाएगी जो बात राघव उठा भी रहे थे?
बिल्कुल अच्छे से कम्युनिकेट कर पाएगी और जनता में ये मैसेज जाएगा कि हाँ, कांग्रेस ने जो लाइन पकड़नी चाहिए वो पकड़ ली है। वो लाइन जो दे, देखिए जी, कांग्रेस का आज जो वोट बैंक बन के रह गया है वो लोग जो संविधान में विश्वास करते हैं, जो चाहते हैं कि देश के अंदर धर्मनिरपेक्षता बनी रहे, वो कांग्रेस का वोट बैंक आज बन के रह गया। उसमें आप सवर्ण माने, बाकी जो पचासी पंद्रह की बात होती है वो पचासी परसेंट वो लोग माने जिन्हें बहुजन कहा जाता है, वो लोग उसमें माने। और बार बार जैसे राघव भाई ने बात की कि भाजपा बुला रही है तो जाने में दिक्कत, दिक्कत तो यही है भाजपा बुला रही है।
मंदिर की ठेकेदार भाजपा या प्रधानमंत्री मोदी हो गए।
लेकिन राघव ने यह भी कहा ना, सवाल तो भाजपा से ही पूछते थे, मंदिर वही बनाएँगे, तारीख नहीं बताएँगे।
जब आप बात करते हो भाजपा बुला रही है मोदी में, तो आप तय कर रहे हो कि राजनीति का धार्मिकरण तय कर रहे हो, मंदिर की ठेकेदारी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ले ली है, ये तय कर रही है भाजपा की मंदिर की ठेकेदारी भारतीय जनता पार्टी और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ले ली है। और Mallikarjun Kharge, राहुल गांधी और पूरी कांग्रेस का जो स्टैंड है ये क्लियर है कि हम संघ के एजेंडे में फंसेंगे नहीं। संघ का एजेंडा वो है जहाँ दलितों की कोई जगह नहीं है, वो वही एजेंडा है, गले में हांडी पीठ पे झाड़ू, वो एजेंडा संघ देश के अंदर लागू करना चाहता है। और इसी विचारधारा पर चल के तमाम ऐसे कार्य हैं जो किए भी हैं संघ ने और भारतीय जनता पार्टी की राजनीति जो इस दिशा में जा रही है।
जी
लेकिन बा, बात बात इनकी कुछ हद तक इसलिए भी गलत है, ये कह रहे हैं कि प्रधानमंत्री जी ने ठेकेदारी ले ली है। भारत सरकार पूरे उस कार्यक्रम को करा रही है, भाजपा उसमें शामिल है, भाजपा के लोगों ने चंदा दिया। आपको Ram Mandir से समस्या नहीं थी ना कांग्रेस को थी। किस कांग्रेसी नेता ने या कांग्रेस ने कोई चंदा दिया मंदिर निर्माण के लिए? Supreme Court ने फैसला दे दिया ना कि मंदिर बनना चाहिए। यदि आस्था है राम में तो आपकी तरफ से सहयोग क्यों नहीं गया?
अब मैं सहयोग तो दिया, सहयोग दिया भी है, सहयोग दिया भी गया है, कमलनाथ ने सहयोग भी दिया है,
नहीं नहीं, सहयोग चंदा तो चंदा दिया गया है और वो पब्लिक प्लेटफॉर्म पे भी है, पब्लिक प्लेटफॉर्म पे भी है वो।
तो जब आप, मैं कह रहा हूं अब अब बात वो निकल के आई ना कि जब आप निर्माण में सहयोगी हैं तो फिर पूजा में जाने की समस्या क्या है?
बहुत से तमाम नेताओं सहयोग दिया है। पूजा में जाने की तारीख, पूजा में जाने की तारीख प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी तय नहीं कर सकते ना कि किस तारीख को, 22 तारीख को कि 22 तारीख को ही कांग्रेस को आना चाहिए, और वो भी अर्धनिर्मित Ram Mandir के अंदर। प्रभु राम सबके हैं, सबके मन के अंदर है, लेकिन ये जब कहते हैं तारीख, तारीख नहीं बताएंगे, मंदिर नहीं बताएंगे, तो तारीख क्यों बता रहे हैं कि कब मंदिर में आना चाहिए? ये प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी RSS तय नहीं करेगा कि किसको मंदिर में कब जाना चाहिए। कोई भगवाधारी या RSS का एजेंडा तय नहीं करेगा कि कब किस दलित को मंदिर के अंदर जाना चाहिए या किसी भी व्यक्ति को मंदिर में कब जाना चाहिए या नहीं जाना चाहिए।
चलिए इस बातचीत को आगे बढ़ाते हैं। अनमोल, आप Ayodhya होकर भी आए हैं, आपने Ayodhya में देखा मंदिर निर्माण के तमाम गतिविधियां और शहर में जो बदलाव हो रहे होंगे, जो बातचीत हो रही है, संदीप ने जो कहा कि RSS का जो एक बृहत एजेंडा है, जैसा कि संदीप कह रहे हैं कि मनुवाद को थोपना या फिर जातिवादी राजनीति करना जहां दलितों की कोई जगह नहीं है, लेकिन आप मंदिर में नहीं जाते। राघव भी जिस बात को कह रहे थे, मंदिर के Inauguration में अगर आप नहीं जाते तो जो हिंदू समुदाय है, माना जाता है कि वो वोट बैंक भारतीय जनता पार्टी ने कब्जा कर रखा है, एज एन कंट्रोल अच्छा है भारतीय जनता पार्टी का, कितना असर पड़ेगा लोकसभा चुनावों पर?
ये तो बहुत बड़ा सवाल पूछ लिया आपने कि लोकसभा चुनाव पर इसका कितना असर पड़ेगा।
हम्म।
इस बारे में तो बहुत ज़्यादा डिटेल नहीं बता सकता, लेकिन ये ज़रूर बता सकता हूँ।
Ayodhya के लोगों का मन क्या कह रहा था?
हाँ, Ayodhya पे मैं आपको अच्छा बता सकता हूँ। देखिए, आप ये बात बार-बार सब लोग दोहरा रहे हैं कि जो Ram Mandir का निर्माण हो रहा है वो भाजपा करा रही है या संघ के एजेंडे के ज़रिए हो रहा है, भाजपा के लोग करवा रहे हैं।
तो और ये बात अभी आप पब्लिक ओपिनियन बहुत सारे Ayodhya से आ रहे हैं, किसी भी प्रोमिनेंट चैनल का देख लीजिए, चाहे लल्लन टॉप का देख लीजिए या किसी जो भी वहाँ से अभी करंट जिसका आ रहा है, वहाँ आप देखेंगे तो आप एक बात बहुत कॉमन है वहाँ पे आपको ये सुनने में आएगा कि भाई इतना बड़ा प्रोजेक्ट है, मीडिया में इतना कुछ दिखाया जा रहा है सब, लेकिन Ayodhya का जो आम आदमी है वो कंट्रीब्यूट नहीं कर रहा है इस उत्सव में।
अच्छा।
हाँ, ये हकीकत है, वो उस तरह से कंट्रीब्यूट नहीं कर रहा है, क्योंकि Ayodhya के जो लोग हैं दो तरह के सेंटिमेंट हैं। एक तो जिनका घर वगैरह तोड़ा गया वो एक अलग कहानी, दूसरी कहानी यह है कि जो वहाँ के व्यापार और दुकान से जुड़े हुए लोग थे, जिनको ये उम्मीद थी कि हमारा बिजनेस बढ़ेगा, तो फिर उसका सिक्योरिटी अमाउंट बढ़ा तो वो दुकानें ले ही नहीं पा रहे हैं, तो वहाँ भी विदेशी आ रहे हैं बाहर, मतलब विदेशी उनके मतलब गांव देहात की भाषा में अपने यहाँ से बाहर का आदमी विदेश कहा जाता है, प्रदेश कहा जाता है। तो ये कॉमन सेंटिमेंट है कि यहाँ गुजरातियों को लाके बसाया जा रहा है, बड़े-बड़े होटल खोले जा रहे हैं, हम लोगों को कुछ नहीं मिल रहा है। इवन वहाँ के लोगों का ये भी है कि राम लला के हम लोग Ayodhya के वासी हैं, धर्मनगरी के वासी हैं, अब तो Ayodhya धाम कहना कहा जाने लगा, Ayodhya जी कह रहे हैं लोग। तो हम लोग हैं, ऑटो चला रहे हैं, रिक्शा चला रहे हैं, यहीं के होके पहले दुकान लगाते थे, तो अब यहीं की पुलिस हमको गाली देती है जिस दिन कोई वीआईपी मूवमेंट होता है, हमको रोक दिया जाता है, हमारी रोटी पे नौबत आ जाती है और उल्टा पुलिस उनसे बदतमीजी भी करती है। तो ये जो पूरा निर्माण कार्य हो रहा है, इस निर्माण कार्य में आप पार्टिसिपेशन जब Ayodhya के लोगों का देखेंगे तो आप बहुत मिनिमम पाएंगे। और वो लोग यहाँ तक कि जो अंदर पहले तो Ram Mandir के अंदर जो मंदिर बन रहा है उसमें कंस्ट्रक्शन में जो मजदूर थे वो लोकल नहीं होते थे, Ayodhya के लोकल लोगों को मजदूरी वहाँ नहीं थी, अभी जल्दी ही अलाउ किया गया है। और फिर उस मजदूरी में जो मजदूरी का रेट था उसमें भी लोकल का कम था, बाहरी का ज़्यादा था, इस तरह के भी भेदभाव हैं। तो कई तरह की चीज़ें चल रही हैं और ये बात हकीकत है कि इसको मतलब वहाँ के जो लोग देखिए, जो लोग इसके बेनिफिशरी हैं इस पूरे प्रोजेक्ट के, वो खुश हैं, ठीक है।
कौन लोग हैं बेनिफिशियरी?
बेनिफिशरी कौन है? जो वहाँ पे जो भाजपा का नेता है, जो भाजपा का नेता बढ़िया है, जिसकी तहसील में डीएम के यहाँ डीएम के यहाँ बन रही है, सब जगह बन रही है, जिसने अच्छा मुआवजा कमा लिया, जिसने मुआवजा बंटवाने के नाम पे मुआवजा वालों से कमा लिया,
जो दो लाख की ज़मीन खरीद के दो करोड़ में।
मतलब आपकी जो रिपोर्ट है, आपकी जो ऑब्जर्वेशन है Ayodhya की, वो इस बात की तस्दीक करती है कि दरअसल Ram Mandir जो है एक राजनीतिक परियोजना बना दी गई।
वो तो शुरू से ही है।
हम्म।
मतलब ये तो भाजपा का एजेंडा है, मतलब भाजपा के लिए एक तरह से कहा जाए कि भाजपा के बनने से लेकर भाजपा के अब तक का Ram Mandir Ram Mandir Ram Mandir यही चला है, तो वो उसका चुनावी एजेंडा हमेशा रहा है। और अब तो उसकी यज्ञ की जो कहते हैं आहुति है, तो अब तो वो भुनाएगी ही। अब Congress का वहाँ ना जाना, ये देखिए गेम इसमें है, पॉलिटिक्स में गेम है पूरा परसेप्शन का और नैरेटिव का। अगर आप 2014 से पहले देखेंगे, यही टीवी के एंकर और यही इंटेलेक्चुअल्स जो प्रोमिनेंट वॉइस बने हुए हैं आज, ये सारे लोग कहते थे मंदिर मस्जिद की इस देश में क्या ज़रूरत है, स्कूल और अस्पताल की ज़रूरत है। अब वही न्यूज़ एंकर कह रहा है कि मंदिर जाइए, अस्पताल की क्या ज़रूरत है, आपको कोई बीमारी ही नहीं होगी। तो ये तो परसेप्शन का गेम है ना कि रेजिम ही बदलती है, परसेप्शन बदलता है। Congress अपने इस नरे, ऐसा नहीं है कि इस देश का आम आदमी हर कोई कह रहा है कि मंदिर ही चाहिए, हर कोई हर कोई वोटर भी नहीं है, हर कोई वोट भी नहीं डाल रहा है। ऐसा तो नहीं है 140 करोड़ लोग भाजपा को वोट दे रहे हैं, मुश्किल से 40-50 करोड़ होंगे जिनकी वजह से भाजपा जीत रही है। तो ये कहना कि हर देश का हर आदमी मंदिर ही चाह रहा है और वो ये गलत है। स्कूल अस्पताल वाले लोग भी हैं, लेकिन एक बहुत ही मतलब कॉमन चीज़ है ये कि स्कूल अस्पताल वाले लोग क्यों नहीं बोल रहे हैं। पहले एक चीज़ होती थी, जैसे जब हम लोग स्कूल स्कूल में जाते थे तो जो लड़का नेता वेता के पीछे जाता था ना, तो घर वाले कहते थे कि इसके जैसा मत बन जाना, पढ़ोगे नहीं पढ़ोगे लिखोगे तो ऐसे इसकी तरह तुमको घूमना पड़ेगा। ठीक है, तो हम लोग पढ़े लिखे। अब क्या हो गया कि वो जो जिसको पूरा समाज हिकारत से देखता था ना, नेता के पीछे घूम रहा है, नेता के पीछे घूम रहा है, अब वो वहाँ का लीडर है। ठीक है, अब वो वहाँ का प्रोमिनेंट वॉइस है, नेता मंत्री जा रहे हैं उससे मिल रहे हैं, वो बीस लौंडों को लेके जा रहा है बाइक से, सबको पेट्रोल भरवा रहा है। तो वो एक तरह के लड़कों के बीच जो सोशल मीडिया का है कि नेताजी आए हैं, कंधे हाँ कंधे पे हाथ रख के गए थे मंत्री जी, तो वो जो हाइप क्रिएट हो रही है ना, तो वो अब आदर्श बन गया।
एक हाइप क्रिएट हो गया है।
पहले पढ़ने लिखने वाले लोग आदर्श होते थे।
अनमोल का जो ऑब्जर्वेशन है राघव, इनका कहना है कि Ayodhya के जो लोकल लोग हैं वो भी इस उत्सव में शरीक नहीं हो रहे हैं, और उनका जो इन्होंने मत बताया कि गुजरातियों को लाकर बसाया जा रहा है, तो राजनीतिक परियोजना बना दिए जाने का जो कारण बताया जा रहा है Congress के निमंत्रण पत्र में, वो बात तो प्रूव होती है यहाँ पर कि भाई आप कॉमर्शियली भी, बिजनेस वाइज भी एक लॉबी को स्टेब्लिश कर देना चाहते हैं। आपको नहीं लगता? खैर, एक सवाल और मैं जोड़ देता हूँ आपके जवाब से पहले, आडवाणी और मुरली मनोहर जोशी, क्योंकि आपने जवाब में कहा था कि BJP ने ये लड़ाई लड़ी, BJP की उस लड़ाई का अगर जिक्र करें तो सबसे बड़ी भूमिका लालकृष्ण आडवाणी की रही थी। लालकृष्ण आडवाणी से कह दिया गया कि आप मत आइए, स्वास्थ्य कारणों का हवाला दिया गया, और कारण कैसे राजनीति में होते हैं या आपको हमको पता है। तो आपको इसमें नहीं दिखता क्या कि हाँ भाई पूरी तरीके से राजनीति हो रही है और इस राजनीति में शरीक ना होकर शायद Congress ने ठीक फैसला किया? मैसेजिंग कितना कर पाती है कितना नहीं, ये अलग विषय हो सकता है।
राजनीति तो हो रही है और राजनीति होना कोई पाप या बुरी चीज़ नहीं है, इस दृष्टि से नहीं देखा जाता, वरना इस देश में राजनीति खत्म हो जाती है। लेकिन मैं अनमोल के
लेकिन राजनीति अगर समाज को तोड़ने वाली, अवैज्ञानिकता की तरफ बढ़ाने वाली हो तो?
हाँ तो वो गलत है। मैं अनमोल के एक सवाल, अनमोल ने जो बात कही उस बात से काफ़ी हद तक सहमत हूँ कि जब भी कोई नया कंस्ट्रक्शन होता है तो रिहायशी लोगों को समस्या होती है और वो समस्या इतनी मार्मिक होती है कि बड़े तबके को वो समस्या समस्या नहीं लगती है। एक एसपी को, डीएसपी को, डीएम को किसी का एक दिन ऑटो ना चला पाना समस्या नहीं लगेगा क्योंकि वो उस चीज़ को नहीं समझता है। लेकिन क्वेश्चन फिर से वही है कि क्या अगर दो दिन उसका ऑटो खड़ा रहा तो वो भाजपा छोड़ के Congress का वोटर हो जाएगा? नहीं, उसके सेंटिमेंट अभी भी राम के साथ हैं, उसके सेंटिमेंट अभी भी BJP के साथ हैं, सिर्फ इस वजह से उसका वोट शिफ्टिंग नहीं हो रही। Congress के इस स्टैंड से कि मैं हम मंदिर नहीं जाएंगे, ससम्मान स्वीकार उसने ठुकरा दिया है, उससे भी उस व्यक्ति को कोई फर्क नहीं पड़ रहा है। सवाल ये है कि Congress का स्टैंड कुछ ऐसा होता जिससे वोट गेनिंग बढ़ती, क्योंकि अल्टीमेट मुद्दा तो सत्ता से हटाना है ना Congress का, भाजपा का। अगर वो सिद्ध नहीं होता है तो उस स्टैंड की प्रासंगिकता कम हो जाए।
अच्छा, क्या आपको नहीं लगता, माफ करिए मैं आपको रोकते हुए पूछ रहा हूँ, क्या आपको नहीं लगता कि Ram Mandir के नाम पर जिनकी आस्था चल रही है या जिनके वोट गिर रहे हैं, वो वोट शायद Congress को वैसे भी नहीं मिल रहे थे?
वो वोट कांग्रेस को वैसे भी नहीं मिल रहे थे, बहुत
बहुत आस्थावान आदमी भगवान के नाम पे वोट देगा ही नहीं।
बहुत कम प्रतिशत था।
आप कैसे ये बात कर सकते हैं?
लेकिन एक एक ये नैरेटिव अब जो है, जो आप मेन स्ट्रीम मीडिया, आप टीवी चैनल देखेंगे कल से, बहुत सारे चैनल हैं, कुछ के नाम भी ले दूं तो भी कोई आपत्ति नहीं है। आप जी न्यूज़ देखिएगा, आप आज तक देखिएगा, आप इंडिया टीवी देखिएगा, कल से कांग्रेस को देखने का लोगों का नजरिया जो है वो बदल दिया जाएगा। जो कुछ प्रतिशत आदमी नेहरू का समर्थक रहा होगा किसी के घर में, कोई इंदिरा गांधी को बहुत पसंद करता होगा, कोई राजीव गांधी को पसंद करता होगा, कोई लगाव होगा कांग्रेस से, उसका वोट भी इस मसले पे लाके स्विच कर लिया जाए कि देखो भाई ये तो राम को भी नहीं मानते। इस नैरेटिव से कैसे लड़ेंगे? एक तरफ आपने उन एंकर्स को बैन किया जो गोदी मीडिया के एंकर्स थे, तो कोई कारण रहा होगा तभी ना बैन किया कि 26-27 एंकर आपके खिलाफ लगातार एक लाइन ले रहे हैं, आपको पता है। मैं कह रहा हूं कि यह फैसला पॉलिटिकली करेक्ट नहीं है। इस फैसले का विरोध इसलिए है क्योंकि कांग्रेस को इससे फायदा कम है, नुकसान ज्यादा है। एक फायदा बस हो सकता है कि जो एक मुस्लिम वोट बैंक है जिसका आरोप भाजपा लगाती है कि कांग्रेस जो है वो वोट बैंक की राजनीति करती है, मुस्लिम प्रेमी है, वो अब एक क्लियर मैसेज उसको मिल गया है कि जो कांग्रेस है वो इस तरीके के धार्मिक पॉलिटिकल एजेंडे के खिलाफ है, इसलिए एक मुश्त वोट बैंक जो है वो कांग्रेस की तरफ जाएगा। और हो सकता है शायद उसके पीछे थॉट रही हो कि वो वोट बैंक मिले, लेकिन हाँ यहाँ पर ये पॉलिटिकली करेक्ट नहीं दिखता है। और मंदिर जिसने बनाने की लड़ाई लड़ी है, अगर वो पूजा कर रहा है तो उसमें भी कोई गलती मुझे नहीं लगती है।
लेकिन मन, वही आडवाणी के ऊपर आपने कुछ नहीं बोला।
आडवाणी के ऊपर ये कहूंगा कि उनको मार्गदर्शक मंडल में रखा है, शायद घर से उन्हें लाइव प्रसारण दिखाया जाए, और ये भाजपा का पुराना तरीका है।
चलिए, तो राघव का इस इनविटेशन की आलोचना की वजह जो है वो मैसेजिंग को लेकर है कि क्या कांग्रेस एक प्रॉपर मैसेजिंग कर पाएगी जो मैसेजिंग करनी चाहिए। अनमोल कुछ कह रहे थे, अनमोल से बात करते हैं, फिर पंकज जी के पास आते हैं।
हाँ, मैं ये कह रहा था, ये कह रहे थे कि अब इनकी बातों को, पूरी बातों को सुना जाए तो इन्होंने तीन चीज़ों को एक पर्यायवाची बना दिया, भगवान राम, भाजपा, राम भक्त। जो राम भक्त है वो भाजपा को वोट करेगा, ये मैंडेटरी है क्योंकि Ram Mandir भाजपा बनवा रही है, ये आपका कहना है।
हम्म
तो अगर कोई राम भक्त है वो भाजपा को वोट इसलिए करेगा क्योंकि Ram Mandir बनवा रहा है, तो इस हिसाब से देखा जाए तो Ram Mandir का फैसला तो Supreme Court का है।
हम्म
अगर भाजपा ही बनवा रही थी तो भाजपा पहले क्यों नहीं बनवा पाई? तमाम ऐसे सवाल हैं। लेकिन कोई राम भक्त है वो इसलिए भाजपा को वोट करे और बहुत आस्थावान आदमी, यानी कि ये जो सारे शंकराचार्य हैं जो ये कह रहे हैं कि Ram Mandir का जो उद्घाटन हो रहा है ये गलत हो रहा है, ये गलत तरीके से हो रहा है, ये सारे राम भक्त नहीं है। जो लोग पहले के आंदोलन, उमा भारती जो कि आंदोलन में मौजूद थी वो खुद कह रही हैं राम भाजपा के नेता नहीं है, मतलब वो, वो, वो आज राम भक्त नहीं रही तो फिर राम भक्त कौन रहा?
अनमोल अनमोल बात मेरे हिसाब से अनमोल सवाल शायद यही है और राघव ने भी यही सवाल पूछा है कि ये जो परसेप्शन बिल्डिंग है, क्योंकि ये तमाम लोग जाते हैं तकनीकी रूप से, सर्वोच्च न्यायालय का फैसला है, उस फैसले को अमली जामा पहनाया जा रहा है, लेकिन लोगों के दिमाग में तो यही ठूसा गया ना अलग अलग चैनल्स के माध्यम से या जनसंचार के अलग अलग माध्यमों से कि भारतीय जनता पार्टी मंदिर बना रही है, मोदी मंदिर बना रहे हैं। इस परसेप्शन से कैसे फाइट करेगी? क्योंकि फाइट तो पंकज जी इलेक्टोरल होना है। इलेक्टोरल बैटल में वोटर तो आपके इसी देश के लोग हैं ना, जिस देश के लोगों के मन में ये ठूंस दिया गया है कि मंदिर भाजपा बना रही है, राम भक्त भाजपा को वोट देते हैं, तो उस परसेप्शन से कैसे लड़ेगी Congress?
बिल्कुल बिल्कुल आपकी बात बिल्कुल सही है, परसेप्शन की लड़ाई है, लेकिन इस देश की जनता बेवकूफ़ भी नहीं है। वो जानती है कि रावण ने भी भगवा चोला पहना था और सीता हरण राम राम करते हुए भगवा चोला पहनकर ही किया गया था। आज भगवा चोला पहनकर सत्ता हरण किया जा रहा है। तो सीता हरण से लेकर सत्ता हरण तक भगवा चोला और राम के नाम का इस्तेमाल हुआ था। कालनेमि को भी लोग जानते हैं, राहु को भी जानते हैं, किसी का छुपता नहीं। इस देश की जनता अच्छी तरह जानती है कि मंदिर बनवा देने से अगर कोई धार्मिक हो जाता तो तमाम शहरों में तमाम सेठों ने धर्म मंदिर, धर्मशालाएं और क्या-क्या बनवाई हैं, उनकी कोई स्मृति नहीं करता। धार्मिक उसको माना जाता है जो समाज में एक नैतिक आदर्श स्थापित करता है। आज धर्माचार्यों ने जो सवाल उठाए हैं, जिस तरह से वहाँ पर अर्ध निर्मित मंदिर में प्राण प्रतिष्ठा हो रही है और पुरानी मूर्ति जो निष्प्राण तो नहीं थी, तो उसकी प्राण प्रतिष्ठा की तो आवश्यकता ही नहीं है, लेकिन ये सब हो रहा है और जाहिर है वो एक मैसेज देने के लिए हो रहा है। भारतीय जनता पार्टी को राजनीतिक लाभ देने के लिए हो रहा है, जैसा राघव कह रहे हैं, और यही बात तो Congress कह रही है कि ये धार्मिक।
तो सवाल यही है, स...
अब अब सवाल है कि आप ये कह रहे हैं इस मैसेजिंग का मुकाबला कैसे करेंगे, यही पॉलिटिकल चुनौती है एक पार्टी के सामने या पूरे इंडिया गठबंधन के सामने यही चुनौती है कि लोगों को ये बताना कि ये मंदिर के नाम पर इतना जो हो हल्ला है वो क्यों हो रहा है। वो इसलिए हो रहा है कि 10 साल हो गए हैं मोदी जी के कार्यकाल के और उनका जो रिपोर्ट कार्ड है उसमें फेल्योर ही फेल्योर है। जो साढ़े चार सौ का सिलेंडर गैस का मिलता था वो आज ग्यारह सौ का है कि नहीं है। जो पेट्रोल पचास रुपए, डीजल चालीस रुपए का बिकता था, आज वो सौ के आसपास है कि नहीं है। आज इस देश में जो भुखमरों की तादाद है, ये जो वर्ल्ड हंगर इंडेक्स आता है उसमें आप 111वें नंबर पे हैं 125 देशों में। आप दक्षिण अफ्रीका के कई देशों से पीछे हैं। आपके देश में 80 करोड़ लोग 5 किलो अनाज सरकार देती है तो उनके घर में चूल्हा जलता है। तो इस देश में जो व्यवस्था है उसकी ये स्थिति है कि जो बेरोजगारी है वो 45 साल के सर्वोच्च स्तर पर है, और 45 इसलिए कि जो पूर्व 46 साल का आंकड़ा नहीं है इसलिए, अदरवाइज तो इतिहास की सबसे बड़ी बेरोजगारी इस समय ये देश झेल रहा है। आईएमएफ कह रहा है कि 205 लाख करोड़ का कर्जा इस देश पे हो गया है, यही हाल रहा तो जितनी आपकी जीडीपी है उतना कर्ज 2000 आने वाले 28 तक हो जाएगा। ये सारी स्थितियां इस देश की है, भयावहता है।
अस्पताल नहीं है, डॉक्टर नहीं है, लोग जिस किस तरह से कोरोना काल में मारे गए हैं, अब ऐसे में क्या करी, कर रही सरकार? वो इन सारी चीज़ों पे पर्दा डालने के लिए, इस लोकतंत्र के बुनियादी प्रश्नों पर पर्दा डालने के लिए, जैसा मैंने पहले भी कहा था, वो परलोकतंत्र बना देना चाहती। वो कह रहे कि सब हरी इच्छा है, हम तो भगवान के पुजारी। अरे आप मंदिर बनवाने के लिए नहीं आए थे ना, आप तो आए थे कि बहुत हुई महंगाई की मार, अब की बार मोदी सरकार। 2014 में तो आपका यही नारा था। तो 2024 के इलेक्शन में आपके 10 साल का जो मूल्यांकन है, जो आपका पूरा अब तक का कार्यकलाप है, उसको जनता के बीच रखना और उस पे जनता से बात करना, ये विपक्ष का दायित्व है और होना भी चाहिए। और मुझे नहीं लगता कि इस देश की जनता इतनी बेवकूफ है, बिल्कुल नहीं है।
मुझे ये लगता है कि दायित्वों की पूर्ति होनी चाहिए, विपक्ष का दायित्व है जनता के सवाल उठाना। जो पंकज जी बात कर रहे थे, हालांकि जितने लोगों से बातचीत हुई, चर्चा में यही निकल कर आया कि राजनीतिक परियोजना तो है, लेकिन क्या इलेक्टोरल रूप से अगर हम देखें तो कांग्रेस को इससे नुकसान पहुंचेगा। मैसेजिंग का बड़ा मामला रहेगा कि मैसेज कैसे कर पाती है कांग्रेस अपने इस मूव को, जिसमें वो इनविटेशन को अस्वीकार कर रही है। कांग्रेस अपने दायित्वों का वहन कर रही है, लोगों के सवाल उठा रही है, पंकज जी का कहना है। BJP जब पार्टी के रूप में आई 1980 के आखिरी सालों में, उसने Ram Mandir के आंदोलन की मुहिम को तेज किया।
ये शिमला में आ, वो आ, पालमपुर आ, का अधिवेशन था जिसमें इन्होंने ये प्रस्ताव पारित किया। उसके पहले दो सीटों की पार्टी बन चुकी थी, बहुत नहीं था।
हाँ, तो Ram Mandir तो उनके शुरुआत से आप कहें कि उनका
मैं मैं यही आपसे कहना चाह रहा हूँ, ये इससे बड़ा झूठ कुछ नहीं है। 1925 में RSS का निर्माण हुआ, उन्नीस सौ उनचास में वहां मूर्तियां रखी गई, कभी RSS ने मंदिर की बात नहीं की। उन्नीस सौ इक्यावन में जनसंघ बना, जनसंघ के पूरे कार्यकाल तक 77 तक कभी Ram Mandir की बात नहीं हुई, जबकि Ram Mandir का मुकदमा चलता रहा, कभी इनकी ओर से कोई बात नहीं आई। 80 में जब भारतीय जनता पार्टी बनी तो उसका नारा था गांधीवादी समाजवाद, कोई मंदिर की बात नहीं थी। और जब ये चौरासी में भी बुरी तरह हारे, इनकी बुरी गति हुई, तो इन्होंने, मेरा ख्याल है अगर मैं गलत नहीं हूं तो छियासी नवासी में मुझे देखना पड़ेगा, शिमला के पालमपुर में ये एक अधिवेशन हुआ था, वो भी ला, हाँ, उधर इन्होंने ये पहली बार कहा कि हम Ram Mandir को, क्योंकि और कोई इनके पास रास्ता नहीं बचा।
वही अस्सी के दशक में आखिरी सालों में, हाँ वही पहले
और यही नहीं, विश्व हिंदू परिषद भी 1964 में बना, उन्नीस सौ चौरासी में पहली बार विश्व हिंदू परिषद ने ये Ram Mandir की बात उठाई। तो Ram Mandir का तो मसला ही ये था कि इन्हें राजनीतिक शक्ति चाहिए थी, जो जो जनता थी उसको, उसके भोलेपन को, उसकी आस्था को अपनी शक्ति बनाने की बात थी। और अभी राघव ने कहा था कोई अपराध नहीं, ये बिल्कुल अपराध है। इस देश का संविधान इसे अपराध घोषित कर चुका है, एक बार नहीं दस बार Supreme Court ने कहा है कि धर्म के आधार पर वोट मांगना ये अपराध है। संविधान हमारा धर्म के आधार पर वोट मांगने की इजाजत नहीं देता है। और राजनेताओं का ये काम है कि जनता के सवालों पर बात करें, उनकी समस्याओं को दूर करें। धर्म का प्रश्न समाज का प्रश्न है, आस्था का प्रश्न है। सिर्फ प्राण प्रतिष्ठा के दिन नहीं जाने से कांग्रेस कोई राम के विरोधी थोड़ी हो जाएगी। बहुत लोग नहीं जाएंगे, सात ही हजार लोग तो बुलाए गए हैं।
Congress का कोई भी आदमी कभी भी मंदिर जाएगा, मंदिर जाते रहे। अरे भाई, महात्मा गांधी से बड़ा कौन राम भक्त होगा? सुबह शाम राम धुन बजाते थे, ईश्वर अल्लाह तेरो नाम, सबको सन्मति दे हो भगवान, रघुपति राघव राजा राम। और उसको गोली किसने मरवाई? नाथूराम गोडसे ने, जो इनके आदर्श हैं। तो राम से इनका क्या लेना देना, ये तो नाथूराम के लोग हैं।
चर्चा आप लोगों ने सुन ली है। मामला यह है कि मैसेजिंग जो है मुख्य सवाल है और चर्चा इतनी दिलचस्प है, मुझे लगता है ये चलती रहेगी।
एक बात मैं इसमें जोड़ना चाहूँगा, अपराध वाली बात।
आखिरी बात मैं अनमोल से ले लेता हूँ जी।
हाँ, अपराध अपराध की बात कर रहे थे कि अपराध हो क्या रहा है एक्चुअली इस देश में। देखिए, Ram Mandir बन रहा है, बहुत अच्छी बात है, पार्टी का जो क्रेडिट ले रहे हैं ले, सब होना चाहिए, ठीक है, हो रहा है। लेकिन जो सबसे बड़ा अपराध हो रहा है कि न्यूज़ चैनल अभी भी टीवी चैनल सबसे प्रभावी माध्यम है खबरों का, जो इम्पैक्ट डाल सकता है किसी भी खबर को रातों रात उस पर सरकार को कार्रवाई करने पे मजबूर कर सकता है। अखबार में वो ताकत है। और प्राइम टाइम न्यूज़ चैनल का सेक्रेड स्पेस कहा जाता है। हम लोग जब पढ़ते थे कहते थे ये बहुत पवित्र स्पेस होता है।
न्यूज़ चैनल्स का मंदिर वो है।
हाँ, मतलब इस स्पेस में वो मुद्दे होते हैं जो देश के लिए बहुत मायने रखते हैं। आप दो महीने से लगातार एक मुद्दे पे सिर्फ बहस कर रहे हैं चार लोगों को बैठा कर, सोचिए कितनी क्राइम की खबरें, कितनी भुखमरी की खबरें, कितनी बेरोजगारी की खबरें आपके इस जो आप बहसोत्पादन कर रहे हैं, बहसोत्पादन की बहस के जरिए आप उत्पादन जो कर रहे हैं, इसके चक्कर में दब जा रही हैं, कितनी आवाज़ें दब रही हैं। तो लोकतंत्र के चौथे खंभे के रूप में जो शपथ लेकर आप आए हैं, आप भी तो अपने धर्म का पालन नहीं कर रहे हैं। तो ये भी एक तरह का अपराध हुआ ना कि आप कोई और बहस के जरिए आप बहुत सारी आवाज़ों को दबा रहे हैं, तो ये अपराध हुआ कि नहीं?
और ये एक मिनट, जब बात हो ही रही है तो ये भी फिर कह दूं कि ये मीडिया वाले कोई अपने मन से नहीं कर रहे हैं, इनके सारे मालिक अबानी, अडानी अंबानी हैं। तो ये नेक्सस है स्टेट का, यानी सरकार का, और इस देश के बड़े क्रोनी कैपिटलिस्ट का, पूंजीपतियों का, जिनके हाथ में इस देश के चैनल हैं, वो एक एजेंडा बना रहे हैं और सरकार वो एजेंडा जो चाहती है उसको ये चला रहे हैं। तो ये एक संशय है, ये दोनों मिलकर इस देश में एक फासिस्ट स्टेट जैसी स्थिति है।
इस, इस इसी नोट पे इस डिस्कशन को बंद करते हैं और सवाल भी यही है जो राघव ने उठाया, एक तरीके से वो वैलिड एक क्वेश्चन बनता है कि जब मीडिया के तमाम जो उपकरण हैं, मीडिया के तमाम साधन अगर कंट्रोल्ड हैं, जैसा कि हम पिछले कई सालों से देख रहे हैं मेन स्ट्रीम मीडिया, टीवी मीडिया को, उस स्थिति में आप ये फैसला लेते हैं जब आ, समाज रिलीजियसली ड्राइव हो रहा है, मैसेजिंग कैसे कर पाएंगे? क्या आप लोगों को कन्विंस कर पाएंगे कि अपराध भारतीय जनता पार्टी या कोई भी पार्टी करती है जब वो धर्म के नाम पर वोट मांग रही होती है? मैसेजिंग कैसे होगा, आप लोगों तक कैसे पहुंचेंगे, ये एक ज़रूरी सवाल रहेगा Congress के लिए। बहुत बहुत शुक्रिया, हमारे साथ जुड़े रहिए और न्यूज़ रूम के इस डिस्कशन को आप देखते रहें। इसके लिए हम आपसे गुजारिश करते हैं कि हमें सब्सक्राइब कर लीजिए और वो जो घंटी का आइकन होता है उसको दबा दीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद।